दोसों हम सब घर में बैट बैट कर बोर हो गए है तो हमने सोचा कि उन्हां आपको हमारे वीडियो के थुरू दुनिया के कुछ खूपसूरा जगाओं की सेर कराई जाए आखरी जगह तक देखना यकिनन हर एक जगह आपको जरूर पसंद आएगी नमबर वन डेविल्स पूल विक्टोरिया फॉल्स जैंबिया विक्टोरिया फॉल्स दुनिया का सबसे बड़ा वाटरफॉल है इसके एज पर बनाई है डेविल्स पूल डेविल्स स्वीमिंग पूल है इसको दुनिया का अल्टिमेट इंफिनिटी पूल भी कहा जाता है नमबर टू, पमुकाले होट स्प्रिंग साउथ वेस्टन टर्की पमुकाले का मतलब है कॉटन कैसल जिसका नाम इसके चमकदार स्नो वॉइट लाइम स्टोन के सर्फेस की वज़न से मिला यह होट स्प्रिंग 2nd सेंचुरी बीसी जितना पुराना है साइंटिस्ट का मानना है कि होट स्प्रिंग जमीन के नीचे होने वाली वोल्कानिक अक्टिविटी से पैदा हुआ है नमब थ्री, मौरन लेक, कैनडा मौरन लेक अपने चमकदार नीले और हरे पानी के लिए जाना जाता है जो कि इस लेक की खूबसूरती भी है ये लेक कैनडा के बैन्फ नाशनल पार्क का हिस्सा है नमब फोर, ग्रेट ब्यू होल, बैलीज सिटी, जॉर्डन ग्रेट ब्यू होल एक बहुत ही बड़ा जाइंट मरीन सिंख होल है जो कोस्ट आफ बैलीज के पास है ये सिंख होल एक सरकल के शेप का है और ये 318 मीटर एरिया में फैला हुआ है और 124 मीटर गहरा है ये सिटी अपने नाम जैसी ही है यानि कि ब्ल्यू इस सिटी के सारे घर, रास्ते, सब ब्ल्यू कलरड है जिसकी वज़े से इसकी खूपसूरती और बढ़ जाती है और बहुत सारे टूरिस्ट यहाँ जाना पसंद करते है ये जगह भी अपने खूपसूरत अंडर्वाटर सिंखोल के लिए फेमस है जिसके अंदर कैनल्स और छोटे-छोटे रास्ते बनाए हुए है इस कैन्योन का लहरो जासा आकार है जो इसको एक यूनिक सा लुक देता है इस कैन्योन के अंदर जाने पर आपको सुन्दर से लाइट बीमस भी दिखेंगे अंटेलोग साउथ वेस्टन युएसे का सबसे ज़ादा फोटोग्राफ कैन्योन है यहाँ पर दुनिया के सबसे बड़े कॉरल रिफ मिलते है यहाँ पर कुछ 900 आइलेंड है और 2600 किलोमेटर जितने बड़े एरिया में फैले हुए है नमर नाइन टॉरस जल पैनी टॉरस जल पैनी को सबसे अट्राक्टिव बनाते है उसके तीन ग्रिनाइट के पाढ़ जुकि एक खूपसूरा तालाब से 8000 फी टूचा है नमर टेन नामिब डेजर्ट नामबिया 1200 माइल्स के इस बंजर रेगिस्तान की भी अलग एक खूपसूरती है इस रेगिस्तान में आपको हर जग़ अलगला कलर की रेट दिखाई देगी जो कि साइन्टिस्ट और ट्रावलर्स दोनों को अट्राक्ट करती है ये जग़ डाइमंड माइनिंग के लिए भी जानी जाती है इस पार का सबसे खूपसूरत नजारा है इसके आसमान चुने वाले लंबे लंबे पेड यहाँ पर दुनिया के सबसे लंबे पेड पाई जाते है जिसकी वज़से ये जग़ और भी टूरिस्ट को अट्रैक करती है इस जग़ की खूपसूरती है इसके बड़े बड़े पाहाड, तालाब और नदिया यहाँ के पाहाडों की उचाई कुछ 15,000 फिट तक पहुंचती है ये पार्क कुछ 1,3,121 हेक्टर में फैला हुआ है यहाँ के 30 से भी ज़ादा पहाडों की उचाई 3 किलोमेटर से ज़ादा है और इनमें से सबसे उचा है यूशान जिसके उपर इस पांक का नाम रखा गया है स्विजल लेंड की सबसे खूपसूरा जगाओं में से एक है लेक ब्रेंड जिसके आस पास बरफिले पहाड है और एक आइसल्ट वर्ल्ड नाम का कैसल भी है जिसकी वज़े से इसकी खूपसूरती और बढ़ जाती है कोकोरा वैली सेंटरल कॉडलिरा के अंदमान माउंटन्स में लोकेटड है इस जगह का नाम कॉंबियन राज के राजकुमारी कोकोरा के नाम पर है जिसका मतलब है स्टार ओफ वाटर यहां के हर भरे पहाडों में घोड स्वारी करने के लिए दूर दूर से लोग आते है औ 17. हैलोंग बे वियतनाम टोंकिंग गल्फ में हैलोंग बे अपने ग्रीन पानी और 2000 से भी ज़ादा लाइमस्टोन आइलेंड और केव्स के लिए जाना जाता है जिसकी वज़र से यह जगह बहुत सारे टूरिस्ट को अट्राक करती है 18. मचू पिचू पेरू मचू पिचू दुनिया के साथ वंडर्स में से एक है और इनका सिविलाइज़ेशन का यह सबसे जाना माना आइकॉन है जो कि अमेजॉन के जंगल में कहीं गहरे में है यह कहते है कि इस सिटाडेल को 1450 AD के आसपास बनाया गया था 19. सालाडे यूनी, बॉलिविया सालाडे यूनी या सालाडे टुनूपा दुनिया का सबसे बड़ा सौल्ड फ्लैट है जो 10,582 स्क्वेर किलोमेटर में फैला हुआ है इसके बर्ब से ढखे वोलकानोज और कैक्टस से भरे आइलेंड के लिए यह जगह फेमस है लेकिन इस जगह को सिमेंट्री आप ट्रेन में सात रंग मौझूद है यह पेरू का फोर्थ सबसे बड़ा पाढ़ है और इसके उचाई लगबख 6.3 किलोमेटर है नमबर 21 बोरा बोरा आइलेंड यह आइलेंड कोई जन्मत के नजारे से लगते है इस आइलेंड की खासियत यह है कि यहां का पानी मोतियों से भी साफ है और इस आइलेंड पे एक भूजा हुआ वोलक्यानों भी मौझूद है और दोस्तों आगे भी ऐसे धमाकेदार वीडियोस देखना जाते हो तो नीचे देएगे लाल बटन को दबा कर चैनल को सब्सक्राइब करेंगे